जब उद्धो साहब ने खुद मानेनिय देवेंदर फंडविस साहब को फोन किया और उन्होंने कहा इस व्यक्ति को सचीन वाजे को इनको री स्टेट कराना चाहिए री जॉइनिंग सर्विस देनी चाहिए तब आदेनिय फंडविस साहब ने उन्होंने स्पस्ट नकार दी उनकी पूरी हिस्पी देखते बरावर उन्होंने नकार देते हुं उन्हें जॉइनिंग नहीं कराई जिस दिन उद्धो ठाक्रे की सरकार अई ठाकरे सरकार चैर पर बैठे उसी वक्त परम्वीर सी जी दो फोन करके उन्होंने पहला काम कराया कि सचीन वाजे को जॉइन कर मुझे बताइए आप चचिन वाजे के कारण परमवीर सिंग को सस्पेंड कराते हैं उनकी बदली करवाते हैं मुझे आपसे विनंती करना है कि गरव मंत्री का नाम आ रहा है अदेक्ष महादे बहुत इंपोर्टन सब्जेक्ट है अगर इस तरीके से देश में खंडेनी सर जिस तरीके से बाकी लोगों पर आरोप लगें मैं आपको बताती हूं कि हमारे महाराश्रम में मुख्य मंत्री जी के ही बोलने के कारण यह सब प्रकरन चल रहा है बाकी कोई इसमें इंवल्ब नहीं है किसकी ट्रांसफर कहां से करनी है किस से खंडेनी वसूल करनी है और यह जो यहाँ पर खड़े हैं जो सीए सर बारे में बात कर रहे हैं अगर सिरिफ मुंबई से सो करोड वसूली अगर महीने की ओती होगी तो पूरे महाराश्रम कीजिए आप बुलिए जब उद्धो साहब ने खुद मानेनिय देवेंदर फंडविष साहब को फोन किया और उन्हों ने कहा इस व्यक्ति को सचीन वाजे को इनको री स्टेट कराना चाहिए री जोईनिंग सर्विस देनी चाहिए तब आदेनिय फंडविष साहब ने उन्होंने स्पस्ट नकार कर दिए उनकी पूरी हिस्टी देखते बराबर उनोंने नकार देते हों उने जॉइनिंग नहीं कराई जिस दिन उद्धो ठाकरे की सरकार आई ठाकरे सरकार चैर पर बैठे उसी वक्त परंविर्च सिंगजी को फोन करके उनोंने पहला काम कराया कि पुस्चिन वाज्य को जो पूरे देश में चीज़ों को पूरे चादरी जी मैं आप से बिनंती करती हूं दो मिनट जार जिस तरीके से बाकी लोगों पे आरोप लगें मैं आपको बताती हूं कि देम हमारे महाराश्रम में मुख्यमंत्री जी के बोलने के कारण यह सप्ड़करन चल रहा है वाकी कोई किसमें इंडॉल्ब नहीं है किसकी ट्रांक्वर कहां से करनी है किस से खंडे नी वसूल करनी है और यह जो यहां पर खड़े हैं जो सीए सर्भाण के बारे में बात कर रहे हैं अगर सिर्फ मुंबई से सो करोड़ वसूली अगर महीने की ओती होगी तो पूरे महाराश्रत आप रारंब कीजिए अजब अब बोलिए